हेलो दोस्तों, आज लाई हूँ आपके लिए कोकोनट और आटा बिस्किट की रेसिपी जो बनकर एकदम खस्ता तैयार होंगे। चलो बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने ली है आधा कटोरी घी, वन थर्ड कटोरी मैंने यहाँ पर सूजी ली है, एक कटोरी मैंने यहाँ पर लिया है नारियल बूरा, आधा कटोरी मैंने लिया है चीनी। चीनी बूरा ना हो तो चीनी को पीस कर आप बूरा बना सकते हैं। अब एक परात में घी डालें। अभी मैं घी कम डाल रही हूँ, अगर आटे में घी कम लगेगा तब हम घी और ऐड करेंगे। अब इसमें चीनी बूरा डालें और घी के साथ अच्छे से मिक्स कर लें। घी चीनी को तब तक मिक्स करते रहें जब तक इसका एक पेस्ट ना बनकर तैयार हो जाए। यहाँ पर मैंने सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें डालेंगे दो कटोरी आटा। अब इसमें डालेंगे नारियल बूरा और सूजी। मैंने आटा, सूजी, नारियल बूरा एक ही कटोरी से नाप कर लिया है, तो आप भी एक ही कटोरी से नाप कर लें। मैं यहाँ पर डाल रही हूँ थोड़ा सा इलायची पाउडर, अगर आपको पसंद हो तो अपनी इच्छा अनुसार डालें। फिर सभी चीज़ों को अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। आटे को हाथ में लेकर मुट्ठी बांध लें। अगर आटे की मुट्ठी बंध रही है और आटा बिखर नहीं रहा है तो जो मोहिन हमने आटे में डाला था वह ठीक है। तो हमने यहाँ पर सभी चीज़ों को बराबर मात्रा में यहाँ पर डाला था। थोड़ा-थोड़ा दूध डालकर हमें आटे का सख्त डो गूँथ कर तैयार कर लेना है। आटे को ज़्यादा गीला ना करें। आटे को गूँथ कर मैंने यहाँ पर तैयार कर लिया है। आटे को 10 मिनट के लिए हमें ढक कर रख देना है। आटे को 10 मिनट हो गए हैं। अब हमें यहाँ पर आटे की बड़ी-बड़ी गोली बनाकर तैयार कर लेना है। छोटी गोली हमें यहाँ पर नहीं बनाना है। हमें बिस्किट ज़्यादा पतले या ज़्यादा मोटे नहीं बनाने हैं। मीडियम साइज़ के बिस्किट हमें बनाकर यहाँ पर तैयार कर लेने हैं। आटे की गोली बनाकर रोटी तैयार कर लें। बिस्किट अपनी इच्छा अनुसार छोटे या बड़े बनाएं। मैं यहाँ पर एक गिलास की मदद से बिस्किट बना रही हूँ। अगर कुकीज़ कटर हो तो इससे भी आप बना सकते हैं। मेरे पास गिलास था तो मैंने इसी से ही बना दिया। यहाँ पर बिस्किट हमने काट लिए हैं और जो आटा किनारे से बच गया है उसको हम फिर से बिस्किट बनाएंगे। कांटे से छोटे-छोटे छेद बिस्किट में बना लें। चाहे तो आप कोई सा भी डिज़ाइन बना सकते हैं। तैयार किए हुए बिस्किट को प्लेट में रख लें। सारे बिस्किट को हमने ऐसे ही तैयार कर लेना है जैसे हमने पहले बिस्किट को तैयार किया था। बिस्किटों को छोटे या बड़े आकार में गिलास या कुकीज़ कटर से काट कर तैयार कर लें। फिर किनारों से बचे हुए आटे को हटा लें। बिस्किट में किसी टूथपिक या किसी कांटे से आप छेद कर लें। चाहे तो आप कोई और डिज़ाइन भी यहाँ पर बना सकते हैं। यहाँ पर मैंने सभी बिस्किट को तैयार कर लिए हैं। कढ़ाई में तेल गरम करें। थोड़ा-थोड़ा बिस्किट डालकर अलटते पलटते बिस्किट को धीमी आंच में गोल्डन ब्राउन कलर आने तक हमें पका लेना है।
बिस्किट यहाँ पर बनकर तैयार हो गई है। बिस्किट में अच्छा सा ब्राउन कलर आ गया है। अब हम इनको एक प्लेट में निकाल देंगे। सारे बिस्किट को ऐसे ही तैयार करें जैसे हमने पहले बिस्किट बनाया। थोड़ी थोड़ी बिस्किट को कढ़ाई में डालें। बिस्किट को अलटते पलटते हुए धीमी आंच में बिस्किट को गोल्डन ब्राउन कलर आने तक पका लेना है। बिस्किटों को हमें धीमी आंच पे ही बनाकर तैयार करना है। सारे बिस्किट बनकर यहाँ पर तैयार हो गए हैं। एक बार अगर इन बिस्किट को आपने घर में बनाकर रख लिया तो ये बिस्किट ख़राब नहीं होते और जब मन चाहे आप चाय के साथ इनको खा सकते हैं। मैंने इन बिस्किटों को आटे से बनाया है तो यह बिस्किट बहुत ही हेल्दी है और जब छोटी छोटी भूख हल्का फुल्का खाने का मन हो तो आप इनको खा सकते हैं। ये बिस्किट बड़े हो या बच्चे सबको पसंद आएंगे। आप भी बनाइए। नारियल बिस्किट की रेसिपी आप लोगों को मेरी कैसे लगी आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताएं। तब तक आप लोग भी स्वस्थ रहें, मस्त रहें और अपना ध्यान रखें।